Welcome दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम टोटल पाँच शेयर के ऊपर बात करेंगे। Waaree, KPI, KP, KPI green engineering and Zodiac energy. इन पांचों ही शेयर के ऊपर हम फुल डिटेल में बात करेंगे और देखेंगे कि अभी फ़िलहाल में जो इनकी कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग इनके नेक्स्ट टारगेट क्या रहने वाले हैं और कल के दिन हमें इनमें कैसा रेस्पॉन्स देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं waaree renewable से। तो waaree renewable आज के दिन उन्नीस सौ रुपये पर ट्रेड करा है और आज के रिटर्न में हमें यहाँ पर लगभग दो परसेंट का लोअर सर्किट हमें इसमें देखने को मिला है। यहाँ पर कंसोलिडेशन लोअर सर्किट हमें देखने को मिला है और जैसा कि कल के वीडियो में मैंने बताया था, इसने दिन में देखो कोशिश की थी इस शेयर ने यहाँ से बाउंस बैक करने की। 2000 का जो इसका स्ट्रॉन्ग जो सपोर्ट था, मैं इसको थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ आपको। तो यहाँ पर आप देखिए, इसका जो 2000 का जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था वो इसने यहाँ पर आज बीट कर दिया है और ये 2000 से नीचे भी हमें जाता हुआ देखने को मिला है। तो यहाँ पर क्या है कि अब ये इसका जो लास्ट, अब नेक्स्ट इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो 1790 पर है, लगभग 1790 1750 के लगभग है। तो इसको ये अब ये शेयर अगर बीट करेगा तो इसमें हमें अच्छी खासी लोअर सर्किट देखने मिलेंगे। बाकी बहुत कम चांस है, वैसे यहाँ तक तो नहीं जाएगा, लेकिन यहाँ है कि वहाँ अभी एक दो दिन इसमें हमें कंसोलिडेशन देखने को मिल सकती है। अब क्या है कि इसमें कोई एक ही पॉजिटिव न्यूज़ हमें इसमें देखने को नहीं मिल रही है, इसमें बस एक ट्रिगर पॉइंट की ज़रूरत है, उसके बाद ये नॉन स्टॉप अपर सर्किट में जाएगा। और जैसा कि मैंने फुल डिटेल वीडियो में बताया था कि इसमें जून महीना अब खत्म होने आया है और इसके क्वार्टर वन के जो रिजल्ट है उसकी डेट या फिर उसके क्वार्टर वन की रिजल्ट से रिलेटेड कोई भी एक नोटिफिकेशन भी हमें इसमें देखने को मिल गया, या फिर एक बड़ा फंड हाउस ने बाई किया है, या फिर एक बड़े ऑर्डर की न्यूज़, या किसी भी तरह की कुछ एक ट्रिगर पॉइंट मिल गया तो ये शेयर हमें नॉन स्टॉप अपर सर्किट में जाता हुआ देखने मिलेगा। तो शॉर्ट टर्म में अगर आपके पास शेयर है तो होल्ड कीजिए, और लॉन्ग टर्म वाले तो हमें कोई लेवल देखने की ज़रूरत ही नहीं, आप इसको होल्ड कीजिए। शेयर हमें तीन हज़ार, पाँच हज़ार और सात हज़ार तक, आठ हज़ार तक भी जाता हुआ आराम से देखने को मिलेगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं KPI green energy के बारे में। तो KPI green energy आज के दिन सत्रह सौ अड़तालीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है और आज के दिन इसमें हमें लगभग एक परसेंट का lower circuit, consolidation lower circuit हमें इसमें देखने को मिला है। तो यहाँ पर कल के वीडियो में हमने बात की थी कि भाई कल के दिन हमें इसमें लोअर सर्किट बहुत कम चांस है कि हमें लोअर सर्किट देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी इसमें हमें लोअर सर्किट देखने को मिला है। उसका मेन रीज़न यही है कि सिर्फ मार्केट में पैनिक और प्रॉफिट बुकिंग है। बहुत दिनों से लोग वेट कर रहे हैं इसमें कि भाई अब जाएगा ऊपर, अब जाएगा, लेकिन आप देखिए लगभग इसमें तीन महीने हो गए हैं, सिर्फ और सिर्फ ये कंसोलिडेशन मोड पर देखने को मिल रहा है। और लास्ट वन मंथ में तो आप देखिए एकदम एक ही रेंज में कंसोलिडेट करा है। तो उसकी वजह से क्या है, कुछ एक तो अपना धैर्य खो के यहाँ से जो भी है उसको सेल करके जाने मतलब जा रहे हैं, वो है थोड़ा। और थोड़ा आज के दिन क्या है कि दिन में जो मार्केट है पूरा वो भी थोड़ा मतलब प्रेशर में था, थोड़ा सा हमें डाउन देखने को मिला था, उसकी वजह से इसमें हमें लोअर सर्किट जो भी ज़्यादा नहीं है, सिर्फ एक परसेंट से भी कम, एक परसेंट से भी कम है इसमें हमें लोअर सर्किट देखने मिला है। तो ये ज़्यादा टिकाऊ लोअर सर्किट हम इसको नहीं बोल सकते हैं। तो यहाँ से ये काफ़ी जल्दी बाउंस बैक करेगा और मार्केट बंद होते होते यहाँ पर आप देखिए इसने वापस से ऊपर जाने की कोशिश की थी, लेकिन यहाँ से वह थोड़ी बहुत बाइंग आई थी, लेकिन मार्केट क्लोज हो चुका है यहाँ पर। तो अब क्या है कि इसमें हमें कल के दिन अपर सर्किट हमें देखने को मिल सकता है, दो से तीन परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिल सकता है। और अगर मार्केट की कंडीशन अच्छी रही तो इसमें हमें पाँच परसेंट का स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट तो क्या बोल सकते हैं, लेकिन कंसोलिडेशन पाँच परसेंट का अपर सर्किट हमें देखने को मिल सकता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं KP Energy के बारे में। KP Energy आज के दिन तीन सौ छियानवे रुपये पर ट्रेड करा है और आज के दिन इसमें हमें लगभग ढाई परसेंट का लोअर सर्किट देखने को मिला है। इसमें भी हमें कंसोलिडेशन लोअर सर्किट हमें इसमें देखने को मिला है, जो कि एक हम नॉर्मल क्या कहें अब जो भी है आ, उसमें क्या है कि कल के वीडियो में हमने बात की थी कि इसमें हमें लोअर सर्किट शायद ही देखने मिलेगा, लेकिन फिर भी हमें इसमें लोअर सर्किट देखने मिला है। ये एक मतलब नेगेटिव साइन हम बोल सकते हैं। लेकिन आप इसको देखिए, एक सेकंड में वापस से इसको कर देता हूं। आप यहां पर देखिए, इस शेयर में हमें 400 का जो इसका सपोर्ट था इसको भी ब्रेक करके नीचे आ चुका है। तो यहाँ पर क्या है कि ये शेयर अब यहाँ से नीचे नहीं जाएगा, क्योंकि जो इसके क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट आए थे वो लगभग ये 400 के लगभग ही उस टाइम इसकी प्राइस थी, उस टाइम आए थे। तो उसके जो क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट है वो काफ़ी धमाकेदार आए हैं। आप यहाँ पर देखिए रेवेन्यू और प्रॉफिट भी देखिए, तो उसकी वजह से ये शेयर काफ़ी तगड़ा ऊपर जाना चाहिए था, लेकिन पैनिक की वजह से और अभी एनर्जी शेयर जितने भी है वो सिर्फ पैनिक की वजह से ये ऊपर इसमें हमें अपना ज़्यादा ग्रोथ हमें देखने को नहीं मिल रही थी उसकी वजह से। और KPI green energy जो है उसका ये सब्सिडरी कंपनी कंपनी है तो उसका थोड़ा सा प्रेशर था और आज मार्केट का भी थोड़ा प्रेशर था, तो तीन चार पॉइंट इकट्ठे हो गए, उसकी वजह से हमें इसमें थोड़ा सा लोअर सर्किट देखने को मिला है। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा मौका है, अगर आप यहाँ पर इस शेयर को बाइंग करेंगे, तीन सौ छियानवे के लगभग ये शेयर आ चुका है, तो ये शेयर यहाँ पर आपका काफ़ी तगड़ा मौका है ये बाइंग करने का। यहाँ से शेयर काफ़ी तगड़ा बाउंस बैक करेगा। इसमें सिर्फ और सिर्फ जैसा कि मैंने कहा है कि एनर्जी शेयर सारे कंसोलिडेट कर रहे हैं, बस एक आधे को भी कोई बड़ा ऑर्डर या फिर कोई ट्रिगर पॉइंट मिल गया तो एक भागा तो उसके साथ जितने भी एनर्जी शेयर है वो भी काफ़ी तगड़े तरीके से हमें भागते हुए देखने को मिलेंगे। तो ये भी KPI green energy के चक्कर में ही ये मतलब कंसोलिडेट करा है। जैसे उसमें थोड़ा बहुत रिस्पॉन्स मिला या फिर इसमें भी कोई ट्रिगर पॉइंट मिला तो ये नॉन स्टॉप अपर सर्किट में हमें जाता हुआ देखने मिलेगा, क्योंकि क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट है वो धमाकेदार आए थे और क्वार्टर वन के रिजल्ट की अब टाइम आ चुका है, क्वार्टर वन के रिजल्ट के डेट या जो भी है वो अनाउंस होते ही ये शेयर हमें काफ़ी तगड़ा नॉन स्टॉप अपर सर्किट में जाता हुआ देखने को मिलेगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं KP Green Engineering के बारे में। तो यहाँ पर ये शेयर लगभग आज के दिन पाँच सौ निन्यानवे रुपये पर ट्रेड कर रहा है और आज के दिन इसमें हमें तीन पॉइंट चौहत्तर लगभग साढ़े तीन से चार परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिला है। यहाँ पर कंसोलिडेशन अपर सर्किट मिला है और लास्ट में मार्केट बंद होते होते इसमें अपर सर्किट देखने को मिला है, यानी कि जो इन्वेस्टर्स है वो इस पर ट्रस्ट कर रहे हैं। और यहाँ से शेयर हमें मैं, मैंने कल के वीडियो बनाया था कि हमें दो से तीन या फिर पाँच परसेंट का भी अपर सर्किट देखने को मिल सकता है। तो उसकी जगह इसमें हमें आज के दिन साढ़े तीन से चार परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिला है, तो ये एक पॉजिटिव साइन है। और मार्केट बंद होते होते अपर सर्किट मिला है, इसको आप अगर दिमाग में रखें तो ये शेयर कल के दिन हमें चार से साढ़े तीन से चार या फिर पाँच परसेंट का मार्केट स्टार्ट होते ही हमें अपर सर्किट देखने को मिल सकता है। तो कल के दिन बहुत ज़्यादा चांस है कि इसमें हमें स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट पाँच परसेंट का देखने को मिल सकता है, या फिर कंसोलिडेशन चार या फिर तीन से चार परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिलेगा। ये तो कंफर्म है, यहाँ से तो ये नीचे नहीं जाएगा। और अभी पॉजिटिविटी हमें इसमें देखने को मिल रही है, तो आपके पास है तो होल्ड कीजिए। अभी ये शेयर काफ़ी अच्छे तगड़े रिटर्न हमें देने वाले हैं, तो होल्ड कीजिए, आपको बेचने की जरूरत नहीं। तो चलिए अब हम बात करते हैं Zodiac एनर्जी के बारे में। Zodiac एनर्जी आज के दिन छः सौ दस रुपये पर ट्रेड कर रहा है और आज के दिन इसमें हमें पाँच परसेंट का स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट देखने को मिला है, जो कि मैंने कल के वीडियो में बताया ही था कि हमें, क्योंकि ये एस एम टू से बाहर निकला है, एस एम टू कैटेगरी से बाहर निकला है, तो या तो इसमें पाँच परसेंट का स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट लगेगा या फिर पाँच परसेंट का स्ट्रॉन्ग लोअर सर्किट देखने मिलेगा। क्योंकि अभी कोई भाई नॉर्मल लोग भी इसको बाइंग कर सकते हैं, तो मैंने कहा ज़्यादातर चांस यही है कि हमें सारे लोग बाइंग करेंगे, इसको बहुत दिनों से मौका ढूंढ रहे थे, तो इसमें हमें पाँच परसेंट का स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट देखने को मिल सकता है। तो वही सिमिलर ही हुआ, यहाँ पर हमें आज के दिन पाँच परसेंट का स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट देखने को मिला है। और अब यहाँ से ये तीन या फिर पाँच अपर सर्किट तो मारेगा, कंफर्म है। उसके बाद हमें इसमें थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन या प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है, उसके बाद भी ये हमें थोड़ा ऊपर जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो इसके शॉर्ट टर्म टारगेट आप आठ सौ तक आराम से मान लीजिए, और लॉन्ग टर्म टारगेट तो ये दो हज़ार तक भी आप मान सकते हैं, ये आराम से आपको एक साल के अंदर अंदर जाता हुआ देखने को मिलेगा। तो आपके पास शेयर है तो होल्ड कीजिए, इसको बेचने की गलती नहीं करनी है। शेयर काफ़ी अच्छा है, हमें अच्छी खासे प्रॉफिट भी देखने को मिले हैं और साथ ही इसमें फंडामेंटल्स, इसे क्वार्टर फोर के रिजल्ट काफ़ी अच्छे आए हैं और क्वार्टर वन के जो रिजल्ट है उसकी जैसे ही डेट अनाउंस होगी ये तो ये नॉन स्टॉप अपर सर्किट में हमें जाता हुआ देखने मिलेगा और एस एम टू से भी बाहर निकला है तो वो भी एक पॉजिटिव साइन है। तो हर तरीके से Zodiac एनर्जी हमें पॉजिटिविटी में देखने को मिल रही है। इसको सेल करने की आपको बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है, इसको होल्ड कीजिए। और एवरेज अभी फ्रेश बाइंग का तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन आपके पास है तो होल्ड कीजिए और फ्रेश बाइंग के लिए थोड़े दिन के बाद प्रॉफिट बुकिंग होगी तो उस टाइम आप बाइंग कर सकते हैं, बाकी होल्ड कीजिए। और इन सभी के बाद भी आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स जरूर बताएगा। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।